प्रेश दे बेल आइकन ओन दी यूट्यूब आद और नेवर मिस अनादर अपडेट दुरसंचा रूपकरन बनाने वली कंपणी नोकिया और दुरसंचा सया प्रदता कंपणी वोडाफोन आइडिया लिमिटेड ने बीते बुदुवार को देश में डाइनामक स्पेक्ट्रम रिफर्मिंग टेकनोलजी इंस्टोलेशन का काम पुरा किया DSR टेकनोलजी में उपलब इस्पेक्ट्रम के बहतर उप्योग से डेटा समेत ग्रहाकों को बहतर सेवा मिलेगी मिली जानकारी के मुताबिक नोकिया ने वोडाफोन आइडिया लिमिटेड के आठ सर किलो में पचीस सो मेगार्ट्ज स्पेक्ट्रम बैंड में साथे पांच हजा टीडी एल्टी मैसिब मीमो सेल भी लगाया है ये भी आठ सर किल मुंबई, कोलकाता, गुजरा, थरियाना, उत्तर प्रदेश, पस्चिम बंगाल और आंधर प्रदेश में लगाया गया है DSR की तरही मैसिब मीमो टेक्नोलोजी भी स्पेक्ट्रम के बहतर उप्योग से अच्छी सेवा उपलब्द कराती है इस मुद्दे पर बयान देते हुए, Vodafone Idea Limited ने कहा कि DSR टेक्नोलोजी हमें अधिक नेटफर्क कैपासिटी और स्पेड वपलब्द कराता है इसके जरी हम ग्राहकों को बहतर नेटफर्क सेवा दे पाएंगे उन्होंने ये भी कहा कि Vodafone Idea पहली कमपनी है जो DSR टेक्नोलोजी का परिक्षन कर रही है कमपनी ने ये भी कहा कि हम भारत में बड़ी संख्या में DSR और मिमो टेक्नोलोजी लगाएंगे बहराल ऐसे समझ जब कनेक्टिविटी महतपूर्ण है तब कमपनी ने DSR और मिमो टेक्नोलोजी का प्यनाती कर गराहकों की नेटवर्क छमता और बहतर सेवा देगी कोविट-19 भामारी के दोरान देश में डेटा को प्योग देजी से बढ़ा है बीते कुछ दिनों में डेटा ट्रेफिक 44 गुनां बढ़ा है बाहराल आगे यह देखना दिल चस्पोगा की DSR और मिमो टेक्नोलोजी के ताहत हमें Vodafone Idea Limited दोरा कैसे सेवा मिलती है